सो हाय एवरीवन, आज हम चैप्टर करते हैं government budget and the economy. First सबसे पहले देखते हैं concept of government budget. It is a statement of estimate government receipt and expenditure during period of financial year. कि ये वो स्टेटमेंट है जिसमें ये अंदाज़ा लगाती कि भाई क्या रिसीव करना है और क्या खर्चा करना है, कब, फाइनेंशियल ईयर के दौरान, मतलब एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक। It reveals fiscal policy of government, मतलब बजट जो है वो एक तरह से फिस्कल पॉलिसी दिखाता है गवर्नमेंट की। और वो फिस्कल पॉलिसी क्या है कि आपका रिसीट क्या करना है, मतलब रिसीव क्या करना है और खर्चा क्या करना है। और कहते हैं इस बात पर भी फोकस करता है कि हमें ग्रोथ करनी है और इकोनॉमी में स्टेबिलिटी मेंटेन करके रखनी है। स्टेबिलिटी का मतलब होता है ना इन्फ्लेशन आए और ना डिफ्लेशन आए। उसके बाद कहता है ऑब्जेक्टिव ऑफ गवर्नमेंट बजट, उद्देश्य क्या है गवर्नमेंट बजट का। तो पहला है आपका जीडीपी ग्रोथ, इंफ्रास्ट्रक्चर पर इन्वेस्टमेंट किया जाता है और प्राइवेट इन्वेस्टर्स को रिबेट एंड सब्सिडी दी जाती है। मतलब जितना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर पर इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उतना ही इन्वेस्टर्स जो हैं अपना इंडस्ट्री वगैरह लगाते हैं, ठीक है। मतलब उनका प्रोडक्शन किसी तरीके से रुकना नहीं चाहिए। और प्राइवेट इन्वेस्टर्स को इस तरीके से प्रोत्साहित किया जाता है कि टैक्स मर, टैक्स में छूट देकर, क्लियर है, तो फिर प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो जीडीपी अपने आप ग्रोथ होगी। उसके बाद कहता है बैलेंस रीजनल ग्रोथ। रीजनल का मतलब होता है एरिया। कहता है बैलेंस तरीके से हम ए, हर एरिया का ग्रोथ करना चाहते हैं। बजटरी पॉलिसी बैकवर्ड एरिया का भी डेवलपमेंट करती है और सेज कंसिडर करती किसी बैकवर्ड एरिया को। मैं समझाती हूँ। कहता है बैकवर्ड एरिया का भी विकास करना चाहती है और किसी भी एरिया को जो बैकवर्ड एरिया होते हैं उनको सेज कंसीडर मान लेती है। सेज का मतलब होता है स्पेशल इकोनॉमिक जोन, मतलब ये स्पेशल एरिया है, इसमें कोई भी इंडस्ट्री लगेगी उसको हम टैक्स में छूट देंगे। इस तरीके से लालच लालच देती है इंडस्ट्री को कि वो गाँव में आके इंडस्ट्री लगाएँ, ना कि क्योंकि अदरवाइज तो आपकी हर शहर शहर में लगेगी तो शहरों का ही विकास होगा। उसके बाद कहता है एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज। एलोकेशन का मतलब होता है एक तरह से डिस्ट्रीब्यूशन। मार्केट इकोनॉमी में रिसोर्सेज वहाँ लगाए जाते हैं जहाँ प्रॉफिट ज़्यादा होता है और मार्केट इकोनॉमी सोशल वेलफेयर को इग्नोर करती है, मतलब इनको अपनी प्रॉफिट से मतलब होता है, जनता की भलाई से कोई मतलब नहीं होता। और in central planned economy, planned word आएगा यहाँ, इन सेंट्रल प्लान्ड इकोनॉमी सारा मोटिव जो होता है वो किस पर होता है, जनता की भलाई करने में। उसके बाद कहता है redistribution of income and wealth, मतलब बजटरी पॉलिसी ने इकोनॉमिक डिवाइड को की प्रॉब्लम को सोल्व कर दिया। इकोनॉमिक डिवाइड का मतलब ये है कि जो रिच है वो और ज़्यादा रिच हो गई और पुअर वो और ज़्यादा पुअर, तो ये प्रॉब्लम थी। तो क्या किया, इसको प्रॉब्लम को सोल्व कर दिया गवर्नमेंट ने, दिमाग लगाया कि भाई रिच लोगों पर हम ज़्यादा टैक्स लगा देते हैं और पुअर को सब्सिडी दे, दे देते हैं। अब ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि मतलब गवर्नमेंट जो हो वो फूड ग्रेन दे रही है बीपीएल फैमिलीज को, गरीब लोगों को, तो आप बताइएगा गवर्नमेंट बजट का कौन सा उद्देश्य पूरा हो रहा है, तो आप क्या कहोगे, redistribution of income and wealth. उसके बाद आता है आपका एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी। कहता है बजटरी पॉलिसी का employment, budgetary policy employment generate करती है, ये भी एक उद्देश्य होता है कि एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाना है। फॉर एग्जाम्पल पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज में, पब्लिक इंटरप्राइजेज में इन्वेस्ट करती है, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में इन्वेस्टमेंट करती है, मनरेगा प्रोग्राम चलाती है। तो ये सब किस लिए है कि रोज़गार मिले लोगों को। तो अगर ये आ जाए मनरेगा प्रोग्राम शुरू किया है, इसमें से कौन सा ऑब्जेक्टिव पूरा हो रहा है, तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी। उसके बाद कहता है economic stability. Budgetary policy economy में स्टेबिलिटी चाहती है, ना डिफ्लेशन और इन्फ्लेशन आए। तो अगर आ भी जाता है तो at the time of inflation government अपने एक्सपेंडिचर को कम कर देती है। देखो प्रोडक्ट एक्सपेंडिचर कम करेगी तो मतलब काम अब बंद हो जाएगा, एक तरीके से कम हो जाएगा, क्लियर है, ठीक है। तो लोगों के हाथ में कम पैसा जाएगा, वो कम डिमांड करेंगे, तो प्राइजेस जो है वो आपके क्या हो जाएंगे, अपने आप ही कम हो जाएंगे। और डिफ्लेशन के टाइम क्या होता है, गवर्नमेंट अपने मतलब डिमांड कम है एक तरीके से डिफ्लेशन के टाइम पे, तो गवर्नमेंट ज़्यादा एक्सपेंडिचर करती है, जो लोग खाली बैठे हैं उनको काम मिल जाए, क्लियर है, उनके हाथ में पैसा आ जाए और वो डिमांड करने लग जाए। उसके बाद कहता है स्ट्रक्चर ऑफ बजट। दो चीज़ें आती हैं, budget receipt and budget expenditure. देखो बजट रिसीट में दो चीज़ें आती हैं आपका, बजट रिवेन्यू रिसीट और कैपिटल रिसीट, और बजट एक्सपेंडिचर में रिवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। सबसे पहले हम रिवेन्यू रिसीट को देखते हैं। देखो रिवेन्यू रिसीट जो होती है ना, डे टू डे जो आपको पैसा मिलता है, कहता भाई ना तो ये कोई लाइबिलिटी क्रिएट करता है और ना आपकी एसेट को रिड्यूस करता है। फॉर एग्जाम्पल आपको गवर्नमेंट को कोई टैक्स मिला तो टैक्स दे दिया तो गवर्नमेंट पे क्या लाइबिलिटी आई बताइएगा, कोई जिम्मेदारी आई, ठीक है, या फिर उसकी कोई एसेट रिड्यूस हुई हो, नहीं, तो टैक्स क्या है आपका, रिवेन्यू रिसीट है। उसके बाद देखो रिवेन्यू रिसीट को ही हम आगे देखते हैं, ये एक बार ऐसे ही कर दिया मैंने। देखो रिवेन्यू रिसीट जो है वो दो टाइप की होती है, टैक्स रिसीट या नॉन टैक्स रिसीट। मतलब इनकम टैक्स है, कॉर्पोरेशन टैक्स है, गिफ्ट टैक्स है, कस्टम ड्यूटी है। कस्टम ड्यूटी का मतलब होता है जो भी आपका इंपॉर्टेंट एक्सपोर्ट पर लगता है। एक्साइज ड्यूटी जो प्रोडक्शन पर लगती है, मैन्युफैक्चरिंग पर लगती है, ठीक है। उसके बाद सेल टैक्स है, स्टेट ड्यूटी है जो प्रो-, प्रॉपर्टी पर लगती है। तो ये क्या है, सारी टैक्स रिसीट है। नॉन टैक्स रिसीट का मतलब होता है एक तरह से भाई किसी से फीस लगा दी गवर्नमेंट ने, फाइन लगा दिया किसी पर, या फिर आपका टू जी को सेल करके, अब जैसे फोर जी वगैरह आ गया ना, तो आपका टू जी को सेल करके जो इनकम मिली है, ठीक है, या फिर ग्रांट डोनेशन के थ्रू गवर्नमेंट को जो पैसा मिला है, या फिर क्या कहता है income from the public enterprises, या स्पेशल असेसमेंट। स्पेशल असेसमेंट का मतलब होता है आपका घर था जिसकी वैल्यू पहले पचास हज़ार थी, अब उसकी पचास लाख हो गई उसकी घर की वैल्यू। वो कैसे हुई, क्योंकि अब जो आपके आसपास का जो एरिया वो बिल्कुल पॉश एरिया बन गया। पहले आपका घर जो एक तरह से कीचड़ वगैरह में ऐसे था तो उसकी वैल्यू कम थी, तो अब आपको घर की वैल्यू किसकी वजह से बढ़ी है, गवर्नमेंट की वजह से। तो गवर्नमेंट आप, आपसे क्या लेगी, आपसे टैक्स लेगी। तो ये जो भी, जो भी पैसा दोगे आपको, तो ये क्या हो जाएगा आपका नॉन टैक्स रिसीट हो गया, किसके लिए, गवर्नमेंट के लिए। उसके बाद कहता है इस शीट। इस शीट का मतलब होता है जब किसी भी रिवेन्यू जनरेट होता है ना, मतलब people leave property and legal heir नहीं है, मतलब मान लीजिएगा कोई भी इंसान वो प्रॉपर्टी वगैरह को छोड़ जाता है, उसके पीछे कोई भी बच्चे वगैरह नहीं थे, ठीक है, कोई भी नहीं था, तो वो सारी प्रॉपर्टी वगैरह किसकी हो गई, गवर्नमेंट की हो गई। तो ये क्या है आपकी नॉन टैक्स रिसीट है। उसके बाद कहता है हम टैक्स की क्लासीफाई करते हैं। कहता है आपका प्रोग्रेसिव टैक्स और क्या होता है आपका रेग्रेसिव टैक्स। देखिएगा, प्रोग्रेसिव टैक्स वो होता है टैक्स रेट जो है वो बढ़ जाती है इनकम रेट इंक्रीज होने से। मतलब पहले आपकी अगर मान लीजिएगा ढाई लाख इनकम थी और पाँच लाख के बीच में थी तो पाँच परसेंट था, क्लियर है, ठीक है। मतलब साल में ढाई लाख और पाँच लाख के बीच में तो कितनी परसेंट है आपकी, पाँच परसेंट है। उससे ऊपर हो गया तो कितना आपका बारह परसेंट। जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती जाएगी आपकी टैक्स रेट बढ़ती जाएगी। पर यहाँ पर क्या है, रेग्रेसिव टैक्स में सबके लिए रेट सेम होती है, तो ज़्यादा बर्डन किस पे आता है, पुअर पर रहता है, क्लियर है। एक लाख वाले पर भी टेन परसेंट टैक्स, पाँच हज़ार वाले पर भी ten, ten percent tax, clear है। उसके बाद कहता है direct tax and indirect tax. देखो वही पे करता है जिस पर ये टैक्स लगता है। अगर इनकम मैं कमा रही हूँ तो मैं ही पे करूँगी, क्लियर है। बर्डन हम इसका शिफ्ट नहीं कर सकते। और प्रोग्रेसिव होता है डायरेक्ट टैक्स, जैसे जैसे इनकम बढ़ती जाएगी इसकी रेट भी बढ़ती जाएगी। एग्जाम्पल क्या है, इनकम टैक्स। देखो इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, टैक्स लगता है किसी पर और पे कोई और करता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिएगा ए पर्सन था, ठीक है, और एक था बी, क्लियर है। अब फैक्ट्री से कौन परचेज करके लेके आया था, आपका ए, तो वो गवर्नमेंट ने टैक्स किस पे लगाया था, फैक्ट्री ने। पर फैक्ट्री ने तो किसको भेज दिया आगे, ए को भेज दिया ना, क्लियर है। तो पे कौन करेगा, लगा किस पे था, फैक्ट्री पर। अब पे कौन करेगा, ए। अब ए ने बी को कर दिया तो लगा किस पे था, ए पर, और किससे रिसीव कर लेगा, बी से। तो शिफ्ट, बर्डन शिफ्ट कर सकते हैं हम। और रेग्रेसिव होता है नेचर में। अगर आप मान लीजिएगा किसी शोरूम से शूज़ लेके आते हो, उस पर कोई टैक्स है, तो आपका गरीब भी वही टैक्स देगा और अमीर भी वही टैक्स देगा, सबके लिए सेम रेट है। जैसे फॉर एग्जाम्पल सेल टैक्स है, क्लियर है। देखो इसके बाद जो है ना एक और आपकी बुक में दे रखा होगा एक और tax, progressive tax, regressive tax और डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स के अलावा वैट और स्पेसिफिक टैक्स, टैक्स। देखो स्पेसिफिक टैक्स वो होता है बेटा जो क्वांटिटी वगैरह पे लगता है, क्लियर है। और वे, वैट टैक्स का मतलब होता है जितनी जितनी वैल्यू, वैल्यू एडेड टैक्स, जितनी ज़्यादा वैल्यू ऐड होती चली जाएगी उतना ज़्यादा टैक्स लगता चला जाएगा। कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, घबराने की बात नहीं है। उसके बाद आता है आपका कैपिटल रिसीट। कैपिटल रिसीट भाई वो होती है जो कभी-कभी पैसा मिलता है तो कहता है ये आपका बड़ा पैसा मिलता है तो लाइबिलिटी क्रिएट कर देता है, या फिर और आपका एसेट को रिड्यूस कर देता है। For example recovery of loan. देखो आपने किसी को लोन दिया तो वो आपकी डेटर बन जाएँगे ना, आ गई बात समझ में, दस हज़ार किसी को दिया था, दस हज़ार की डेटर बन गए, अब उसने आपका पैसा वापस कर दिया, मतलब तो उसमें से जैसे फॉर एग्जांपल चार हज़ार वापस कर दिया तो मैं इसको काट के क्या कर दूंगी, मैं आपका छः हज़ार कर दूंगी, तो एसेट रिड्यूस हो गई ना जब आपको लोन रिकवर हुआ, क्लियर है। उसके बाद कहता है बोरोइंग एंड अदर लाइबिलिटी, मतलब कहता है भाई आप कोई भी जो है बोरोइंग लेते हो तो आपकी भाई जिम्मेदारी तो बढ़ेगी, कल को पे करना है ना, तो वही तो कहा था मैंने लाइबिलिटी जो क्रिएट कर दे। उसके बाद कहता है अदर रिसीट, ये वो होती हैं जैसे भाई आपको कोई भी पैसा मिलता है, कहते हैं फॉर एग्जांपल आपको डिसइन्वेस्टमेंट से मिलता है, मतलब sale of share of public to private sector. जब पब्लिक इंटरप्राइज अपना प्राइवेट सेक्टर को अपने शेयर बेच देता है तो क्या हो गई आप पर? शेयर बेच दिया मतलब क्या? अब मेरी ओनरशिप नहीं रही तो मेरी एसेट है ही नहीं वो, तो एसेट क्या हो गई आपकी? रिड्यूस हो गई। ये कैपिटल रिसीट होती है। Is it clear to everyone? Okay, आग, आगे चलते हैं हम। बजट एक्सपेंडिचर देखो दो टाइप का होता है, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। रिवेन्यू एक्सपेंडिचर वो होता है, यहाँ पर याद रख लो, नोट याद रख लो, आगे बात समझ में, नोट कहता ना तो आपका छोटे मोटे खर्चे होते हैं, और छोटे मोटे मतलब छोटे मोटे ही खर्चे करते हो, आपका एसेट कैसे बनेगी, ठीक है, या फिर आपकी लाइबिलिटी कैसे रिड्यूस होगी, लाइबिलिटी भी रिड्यूस नहीं होगी, एसेट भी क्रिएट नहीं होगी। और कैपिटल एक्सपेंडिचर वो होते हैं बड़े बड़े खर्चे, तो कहता है भाई आपका कि एसेट को क्रिएट करेंगे और किसको करेंगे, आपका लाइबिलिटी को रिड्यूस करेंगे। आ गई बात समझ में? देखो रिवेन्यू एक्सपेंडिचर एसेट को क्रिएट नहीं करेगा ना आपकी लाइबिलिटी को रिड्यूस करेगा। एग्जाम्पल देखते हैं, wages bill of government. Government जो है आपकी वेजेस बिल को पे करती है तो उसकी पर्सनल लाइबिलिटी रिड्यूस हो गई? नहीं। एसेट क्रिएट हो गई? नहीं। उसके बाद कहता है इंटरेस्ट पेमेंट, गवर्नमेंट ने पिछले साल पाँच करोड़ का लोन दिया था, अब उस पर हर साल जो है आपका इंटरेस्ट पे कर रही है, तो क्या पर्सनल लाइबिलिटी कम हो गई? नहीं, ठीक है। उसके बाद कहता है expenditure on the subsidy, subsidy देने से भी ना तो एसेट आपकी क्रिएट होती ना लाइबिलिटी रिड्यूस होती। उसके बाद डिफेंस के लिए कुछ भी परचेज किया है तो गवर्नमेंट की ना कोई पर्सनल एसेट क्रिएट हो रही है ना लाइबिलिटी रिड्यूस हो रही है। कहता है ये जब हम खर्चे करते हैं तो इसका मतलब ये होते हैं आपके रिकरिंग नेचर के, मतलब डे टू डे खर्चे, क्लियर है। और कहता है इन एक्सपेंडिचर का ज़्यादा होना पावर्टी शो करता है, मतलब हम हद से ज़्यादा किसी को सब्सिडी वगैरह दे रहे हैं तो इसका मतलब क्या है आपका भाई देश में हमारे क्या है, पावर्टी है, गरीबी है, क्लियर है। उसके बाद कहता है आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब है जो एसेट क्रिएट करते हैं, एक्सपेंडिचर ऑन लैंड, लैंड अब आपके नाम हो गई, आपकी एसेट हो गई है। उसके बाद परचेज शेयर कर लिया, आपकी ओनरशिप हो गई, आपकी एसेट क्रिएट हो गई है। एक्सपेंडिचर ऑन क्या हो गया आपका, मशीनरी, तो अब क्या हो गया आपका, आपके नाम हो गई है मशीनरी, तो एसेट क्रिएट हो गई है, क्लियर है। एक और पॉइंट ऐड कर दिया है मैंने कि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट जो है स्टेट गवर्नमेंट को लोन देती है, तो मतलब एक तरह से जो है आपका ये इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर है, तो इन्वेस्टमेंट होगा तो हमारी एसेट क्रिएट होगी ना, मतलब कोई ना कोई वो डेवलपमेंट के लिए काम करेंगे तो एसेट क्रिएट होगी। उसके बाद कहता है ये वो बड़े बड़े खर्चे हैं जो भाई कभी कभी होते हैं, और कहता है lack of private investment in economy shows, कहता है ये खर्चे ज़्यादा होते हैं तो इसका मतलब ये है गवर्नमेंट को इसलिए खर्चा ज़्यादा उठाना पड़ रहा है कि प्राइवेट लोग तो आपका खर्चा कर नहीं रहे, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कम हो रहा है। उसके बाद देखते हैं हम बजट डेफिसिट। देखो बजट डेफिसिट क्या होता है आपका, रेवेन्यू डेफिसिट, फिस्कल डेफिसिट और प्राइमरी डेफिसिट, तीन टाइप के होते हैं। डेफिसिट का मतलब होता है जब खर्चे ज़्यादा हो, इनकम आपकी कम हो। आ गई बात समझ में? आपकी कमाई सौ रुपये की है, खर्चा आपका पाँच सौ रुपये का, तो चार सौ रुपये क्या हो गए, डेफिसिट हो गए। तो सबसे पहले हम रिवेन्यू डेफिसिट को देखते हैं कि भाई जो आपका रिवेन्यू एक्सपेंडिचर ज़्यादा है और रिवेन्यू रिसीट से, क्लियर है, ठीक है। जैसे सौ आपका रिसीट हुई, आपका पाँच सौ क्या है एक्सपेंडिचर, तो चार सौ रुपये क्या आ जाएंगे रिवेन्यू डेफिसिट। इम्प्लीकेशन, देखो इम्प्लीकेशन का दो मतलब होते हैं, मतलब जैसे सजेशन या फिर क्या असर पड़ा, ठीक है। तो यही पे सजेशन एक तरह का यही है भाई, अपने बोरोइंग वगैरह कर लो, आ गई बात समझ में, पब्लिक से ले लो, क्योंकि खर्चा तो किसी तरह चलाना पड़ेगा ना, खर्चा ज़्यादा है तो, या फिर रेस्ट ऑफ वर्ल्ड से ले लो, आरबीआई से ले लो, या फिर आपका जो पर्सनल एसेट वगैरह है उनको बेच दो भाई, अब क्या करें, ठीक है। उसके बाद कहता है अपने एक्सपेंडिचर को कम कर दो, जब पैसा ही नहीं है तुम्हारे पास तो इतना क्यों दुनिया को सब्सिडी देने लग रहे हो, क्लियर है। उसके बाद कहता है फिस्कल डेफिसिट। देखो फिस्कल डेफिसिट ज़्यादा डेंजर होता है किससे, आपका रिवेन्यू डेफिसिट से, क्लियर है, ठीक है। क्योंकि इसमें तो हम आपका दो तरह के एक्सपेंडिचर आते हैं, रिवेन्यू प्लस में कैपिटल एक्सपेंडिचर, क्लियर है, माइनस टोटल रिसिट। और रिसिट में मैंने दो पार्ट करवाए, रिवेन्यू रिसिट और क्या आ गया आपका, बताइएगा, कैपिटल रिसिट, क्लियर है। तो total expenditure minus total receipt other than borrowing, समझाती हूँ मैं, और या फिर ये कह लो budget expenditure minus budget receipt, clear है। मतलब कहने का मतलब ये है, फॉर एग्जाम्पल आपका टोटल रिसीट था 300, क्लियर है, और आपका टोटल एक्सपेंडिचर था कितना, 500। आ गई बात समझ में। तो यहाँ पर ये पता लग रहा है कि हमें बोरोइंग कितनी लेनी है, यहाँ पर हमें कितनी लेनी है, 200 लेनी है, सीधी सी बात है। कई बार न्यूमेरिकल आपका दो तीन नंबर में, सॉरी वन नंबर में आ जाता है, तो आपका कई जगह आपको ये भी देखने को मिलेगा fiscal deficit equal to borrowing. Fiscal deficit दिखाता ही ये है कि हमें कितना बोरो करना है। आ गई बात समझ में, क्लियर है। कहता है इसका भाई क्या असर पड़ता है, इम्प्लीकेशन क्या है, तो कहता है इन्फ्लेशनरी स्पाइरल। आरबीआई से बोरो करना मतलब मनी सप्लाई बढ़ा देगा Economy में। अगर मनी सप्लाई बढ़ गई तो लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसा आएगा, ज़्यादा डिमांड करेंगे, प्राइजेस क्या हो जाएँगे, इंक्रीज हो, हो जाएँगे, तो इन्फ्लेशन आ जाएगा, क्लियर है। और ये इन्फ्लेशन आने से दो चीज़ें होती हैं, कहता है वेजेस कैचेज प्राइस, मतलब आपका क्या हो जाएगा, लोगों के वेजेस ज़्यादा हो गए तो वो ज़्यादा डिमांड करेंगे तो प्राइजेस क्या हो जाएँगे ज़्यादा, या फिर प्राइजेस ज़्यादा हो जाएँगे तो एम्प्लॉय अपने ऑर्गेनाइजेशन में के कहेंगे अब हमारे भी क्या करो, वेजेस ज़्यादा करो। तो समझ आ गया, वेजेस कैच प्राइस और प्राइस कैच वेजेस। उसके बाद कहता है नेशनल डेट। अब पिछले साल गवर्नमेंट ने क्या किया, ज़्यादा बोरो किया था, तो भाई फ्यूचर जनरेशन पर तो बर्डन बढ़ाती है ना, पे भी तो करना है कल को। उसके बाद कहता है vicious circle of high fiscal deficit and low GDP. कहता है ज़्यादा फिस्कल डेफिसिट होने से गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर पर एक्सपेंडिचर कम करेगी, क्लियर है, तो क्या हो जाएगा, लो इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, तो फिर क्या होगी, लो जीडीपी हो जाएगी। हाई टैक्स रेट कर देगी लोगों के पास, तो लोगों के पास डिस्पोजेबल इनकम मतलब खर्चा करने के लिए इनकम कम बचेगी, वो कम डिमांड करेंगे और क्या हो जाएगी, आपकी जीडीपी कम हो जाएगी। तो ये चक्कर ऐसे ही चलता रहता है। उसके बाद कहता है आपका फिस्कल डेफिसिट का एक और असर क्या पड़ता है, crowding out. High fiscal deficit होने की वजह से गवर्नमेंट ज़्यादा बोरोइंग लेती है, मतलब बैंक वगैरह से ज़्यादा लोन लेती है, तो so less fund remain for the private entrepreneur, उनके लिए फंड बचता ही नहीं है, सारा तो गवर्नमेंट ले गई। उसके बाद कहता है erosion of the government creditability, मतलब इरोजन का मतलब होता है खत्म होना। गवर्नमेंट जो है अपनी एक तरह से इमेज जो है वो खराब कर देती है, हर जगह से लोन लेती है, मतलब बाहर से भी, इंटरनेशनल लेवल पे भी, बैंक वगैरह से, इधर बैंक से भी। तो कहता है ज़्यादा लोन लेने से गवर्नमेंट की क्रेडिट रेटिंग कम होती है। आ गई बात समझ में? मतलब मैं समझाती हूँ, एक तरह से अपनी इमेज को ख़राब कर देती है हर जगह, लोन ही लोन, और टाइम पर उसको पे नहीं कर रही है। तो कंपनीज होती हैं जो क्रेडिट रेटिंग देती हैं, मतलब जो टाइम पर पे कर देती है उनको अच्छी रेटिंग मिलती है, क्लियर है। तो अगली कंपनी देखती है इसकी क्रेडिट रेटिंग कैसी है, इसको मैं दूँ या नहीं। तो कहता है गवर्नमेंट जो है वो अपनी इमेज को ख़राब कर देती है। उसके बाद नेक्स्ट आता है लास्ट प्राइमरी डेफिशिट, ये आता है fiscal deficit minus interest payment, ठीक है। देखो एक बात को समझना, फिस्कल डेफिसिट आपका पिछले साल का होगा और इंटरेस्ट पेमेंट किसका होगा आपका, करंट ईयर का होगा। मतलब पाँच करोड़ सपोज कीजिएगा हमने पिछले साल लोन लिया था, दो एक करोड़ हमने अब क्या करना है आपका, एक करोड़ जो है अब की बार इंटरेस्ट पे करना है, क्लियर है। अब ये बच गए कितने, चार करोड़। तो चार करोड़ क्या है, प्राइमरी डेफिसिट। प्राइमरी डेफिसिट यही शो करता है भाई इंटरेस्ट पे करने के बाद कितना पैसा बच गया जो और काम भी कर ले हम, सारा तो हमारा इसमें कमाई चली गई इंटरेस्ट पे करने में, कुछ बचा है या नहीं और काम कर ले, ठीक है। तो यही दर्शाता है। So if you have any doubt you can ask me through the comment section. आपको अगर किसी और चैप्टर भी, भी वीडियो बनवानी है आप मुझे बता सकते हैं। अच्छा लगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.